Students, today I will teach you exercise 4.4 and your chapter name is simple equation. Now watch this video.
Your question is set up equation and solve them to find the unknown number in the following case. आपने एक इक्वेशन बनानी है और उसको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है, ताकि आपको क्या मिले, अननोन नंबर मिल सके। तो यहाँ पे आपको कंडीशन दी हुई है, तो यहाँ पे जो कंडीशन है आपका केस फर्स्ट है वो लिखा हुआ है एड फोर, फोर को आपको ऐड करना है और किस में ऐड करना है, to eight time of a number. एक नंबर लीजिए उसमें आठ गुना उसका कीजिए, एट टाइम्स मीन्स आठ गुना, ठीक है। एक नंबर आपको लेना है उसमें उसको आठ गुना करना है और उसमें फोर को ऐड कर देना है। You get sixty, आपको कितना मिलेगा, सिक्सटी मिलेगा। तो वो नंबर क्या लोगे आप, तो आपको पता ही नहीं है कि वो नंबर क्या होगा जिसका आप आठ गुना करने वाले हो, तो उस नंबर को ले लोगे आप x. Let x be the required number, माना कि आपका वो रिक्वायर्ड नंबर है, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन या अकॉर्डिंग टू द केस, इस केस के अनुसार क्वेश्चन ने कहा है कि जो आप नंबर ले रहे हो, जो आप नंबर ले रहे हो उसका आठ गुना करो। तो आपने नंबर एक्स लिया हुआ है, इसका आठ गुना करेंगे तो एट एक्स हो जाएगा, ठीक है। और उसमें क्वेश्चन ने कहा कि फोर को ऐड कर दो, तो हमने फोर इसमें ऐड कर लिया, तो आपको मिलता है सिक्सटी, यू गेट सिक्सटी, तो आपको मिलता है सिक्सटी। अगर इन दोनों को जोड़ते हो तो आपको सिक्सटी मिलता है। अब क्वेश्चन ने कहा है कि आपको इक्वेशन तो बनानी है, तो उसको क्या करना है, सॉल्व करना है, ताकि आपको अननोन नंबर मिल सके। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें अननोन नंबर क्या है, एक्स है, ठीक है। तो इस वेरिएबल की आपको वैल्यू निकालनी है। नाउ एट एक्स तो ऐसे रहेगा और ये फोर जाएगा इस साइड, तो सिक्सटी माइनस फोर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ ये प्लस था, इधर आ जाने पर ये माइनस हो जाता है। तो एट एक्स इक्वल्स टू आपको कितना आ रहा है, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। नाउ आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो आपको एट हटाना होगा। एट यहाँ मल्टीप्लाई में इक्वल के इस साइड जाएगा तो डिवाइड में, डिवाइड मीन्स अपॉन में जाता है एट, ठीक है, अपॉन में आ जाएगा इस तरीके से। नाउ एट वन जा एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो जाता है, तो एक्स की वैल्यू आपको सेवन मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे therefore required number, required number equals to seven, तो आपको वो सेवन नंबर मिल चुका है, ठीक है। तो आपको इक्वेशन बनानी थी, उसको सॉल्व करना था और अननोन नंबर आपको निकालना था। तो अननोन नंबर तो एक्स ही है, तो आपने यहाँ पे एक्स की वैल्यू भी निकाल देनी है, तो आपकी सेवन आ गई। नाउ सेकंड सी पार्ट आपके पास, if I take three fourth of a number, एक नंबर है जिसका मैं थ्री फोर्थ ले लेता हूँ और काउंट अप थ्री मोर, तो उसमें थ्री और ले लेता हूँ, आई गेट ट्वेंटी वन, तो आपको ट्वेंटी वन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे वो नंबर क्या होगा, सबसे पहले बात तो ये है कि वो नंबर क्या होगा जिसका आप थ्री फोर्थ निकाल ले हो, तो आपको नंबर नहीं पता, तो हम लेंगे let, let x be the number, माना वो नंबर एक्स है, रिक्वायर्ड नंबर लिख लेंगे यहाँ पे, रिक्वायर्ड नंबर, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू दी केस, According to the case, अब केस के अनुसार क्या है, आपने एक नंबर लिया, सपोज वो एक्स है, ठीक है, उसका थ्री फोर्थ, थ्री फोर्थ, ठीक है, three by four of x, multiply का मार्क हो गया यहाँ पे, इसलिए मल्टीप्लाई नहीं लगाया हुआ है क्योंकि कुछ साइन नहीं लगाया तो मल्टीप्लाई होता है। तो three fourth of a number x, ठीक है, थ्री मोर, तो हम थ्री और ले लेते हैं, आपको मिल जाता है आई गेट ट्वेंटी वन, ठीक है, तो ट्वेंटी वन मिल जाएगा। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन ने कहा है कि आपको अननोन नंबर की वैल्यू भी निकालनी है, यानी कि एक्स की वैल्यू निकालनी है इस इक्वेशन को सॉल्व करने पे। तो देखिए three by x, three x by four वैसे रहेगा, ये प्लस थ्री साइड चले जाएगा तो ट्वेंटी वन माइनस थ्री हो जाएगा। नाउ थ्री एक्स ऐसे रहेगा, अपॉन फोर भी ऐसे रहेगा, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो आपको मिल जाएगा एटीन। नाउ अब आपने क्या करना है कि ये फोर जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई में, क्योंकि अपॉन में डिवाइड में है तो डिवाइड वाला इक्वल के साइड जाता है मल्टीप्लाई में, तो थ्री एक्स ऐसे रहेगा, ये फोर चलेगा मल्टीप्लाई में, तो एटीन के साथ फोर चलेगा मल्टीप्लाई में। नाउ अब आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है तो थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है, कोई साइन नहीं है बीच में तो मल्टीप्लाई होता है, तो वो इक्वल के साइड जाता है डिवाइड में, डिवाइड मीन्स अपॉन, तो इस तरीके से वो अपॉन में आ जाएगा, ठीक है, अपॉन में। नाउ थ्री वन थ्री, थ्री सिक्स एटीन हो गया, और आपको एक्स की वैल्यू कितनी मिली है, सिक्स और फोर ही बच रहा है ऊपर, नीचे तो कुछ नहीं बचा, वन हो गया, तो सिक्स फोर जो होता है ट्वेंटी फोर, तो आपको नंबर मिल चुका है ट्वेंटी फोर। तो यहाँ लिख देंगे therefore required number equals to twenty four. Now next question, E part है आपके पास, तो ये केस है आपके पास, Munna subtract three the number thrice the number of notebook he has from fifty, he find the result to be eight. तो मुन्ना क्या करता है, थ्राइस कर लेता है एक नंबर का, कोई भी एक नंबर ले लीजिए, सपोज वो आपने एक्स लिया है, उसका वो थ्राइस कर लेता है, यानी कि तीन गुना कर लेता है, और उसको वो सब्ट्रैक्ट कर देता है फिफ्टी से, फिफ्टी से उस नंबर को माइनस कर लेता है, तो उसे मिल जाता है एट, ठीक है। तो सबसे पहले तो वो नंबर क्या होगा जिसका वो थ्राइस कर रहा है वो हमें पता नहीं है, तो हम ले लेंगे एक्स, कोई भी ले लेते हैं, एक्स ले सकते हैं, ए ले सकते हैं, बी ले सकते हैं, वो आप पे डिपेंड होगा। तो यहाँ पर हम एक्स ले लेते हैं, let x be the required number. तो यहाँ पर हमने एक्स लिया हुआ है, यहाँ पर आप कोई भी अल्फ़ाबेट ले सकते हैं, X Y Z A B C D कुछ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया एक्स एक नंबर है। अब according to the case, अब देखिए केस के अनुसार केस ने कहा है कि एक नंबर है, मुन्ना ने एक नंबर लिया, उसका उसने थ्राइस किया, तो एक नंबर लिया उसने एक्स, उसका थ्राइस कर लिया यानी कि तीन गुना कर लिया, थ्री एक्स हो जाएगा तीन गुना करने पे, और उसको माइनस कर लिया उसने फिफ्टी से, ही हैज़ फ्रॉम फिफ्टी, तो उसने नोटबुक से क्या कर लिया, उसको माइनस कर लिया फिफ्टी से। मुन्ना सब्ट्रैक्ट, मुन्ना ने क्या किया है, सब्ट्रैक्ट किया था thrice the number of notebook he has from fifty, fifty से उसने माइनस किया था, तो इस नंबर को उसने कितने से माइनस किया, फिफ्टी से उसने इस नंबर को माइनस किया, तो उसको रिजल्ट मिल जाता है एट, एट मिल गया उसको, ठीक है। अब हम इसमें अननोन नंबर की वैल्यू निकालेंगे, एक्स की निकालेंगे, तो देखिए ये नंबर है और ये भी नंबर है, तो नंबर नंबर हम साइड कर लेते हैं, इसलिए माइनस थ्री एक्स जो यहाँ पे है वो ऐसे ही रहेगा, ये फिफ्टी इस साइड आ जाएगा, तो ये एट तो यहाँ ऐसे ही था, ये फिफ्टी यहाँ प्लस में है, इसका आगे कोई साइन नहीं तो प्लस, इधर गया तो माइनस फिफ्टी हो जाएगा। नाउ यहाँ थ्री एक्स बचेगा, माइनस थ्री एक्स, इन दोनों को सेपरेट कीजिए तो यहाँ पे फोर्टी टू बच जाएगा। अब इन दोनों में जो बड़ा होगा उसका साइन यहाँ पे आ जाता है, तो इन दोनों में फिफ्टी बड़ा है, उसका आगे नेगेटिव साइन है, इसलिए भी नेगेटिव में ही होगा। नाउ नेगेटिव साइन से नेगेटिव साइन क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, आपका बचेगा three x by forty two, three x equal to forty two आपको बच गया है। आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो थ्री जाएगा अपॉन में, फोर्टी टू अपॉन थ्री हो जाएगा, क्योंकि थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है तो इक्वल के साइड डिवाइड में जाता है, तो डिवाइड मीन्स अपॉन। नाउ इसको कैंसिल आउट कर देंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री और थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर्टीन जा फोर्टी टू कट चुका है। अगर आपको इस तरीके से नहीं आ रहा तो ये थ्री है, थ्री से आप फोर्टी टू को डिवाइड कीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा फोर्टीन, ठीक है। तो ये एक्स क्या चीज़ थी, Munna subtract three thrice the number of notebook, तो नंबर क्या था, नोटबुक थी, तो जो हमने नंबर लिए थे वो नोटबुक की संख्या है, यानी कि आपकी नोटबुक होगी। तो यहाँ लिख देंगे therefore total notebooks equals to fourteen, ठीक है। Now next, now E part है, जी पार्ट है फर्स्ट क्वेश्चन का। Anwar think of a number, Anwar ने एक नंबर के बारे में थिंक किया, ठीक है, और if he take away seven, और उसने उसमें से सेवन माइनस कर दिया, if from five by two of the number the result is eleven by two. तो अनवर ने एक नंबर के बारे में थिंक किया, तो let, let x be the number, suppose वो नंबर एक्स है, रिक्वायर्ड नंबर, और आगे क्वेश्चन लिखा हुआ है कि अनवर ने क्या किया, सेवन माइनस कर दिया, अगर वो उस नंबर में फाइव बाई टू क्या कर देता है, multiply, five by two of the number कह रहे हैं, तो five by two of the number का मतलब है कि फाइव बाई टू उसने मल्टीप्लाई किया एक्स में, उस नंबर में, और उसके बाद उसने ही टेक अवे सेवन, सेवन उससे ले लिया, यानी कि माइनस कर देंगे, सेवन ले लिया है, अगर उसमें जोड़ देता और ऐड कर लेता तो यहाँ पर प्लस आ जाता, तो उसने टेक्स कर दिया, उसने ले लिया है, तो सेवन इसमें क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो उसको रिजल्ट में मिलता है इलेवन बाई टू।
इलेवन बाई टू उसको रिजल्ट में मिल चुका है। तो ये आप समझ गए होंगे कि अनवर ने एक नंबर के बारे में थिंक किया जो कि एक्स था, और क्वेश्चन ने कहा कि वो उसमें से सेवन ले लेता है अगर वो फाइव बाई टू उस नंबर में मल्टीप्लाई कर लेता है। तो फाइव बाई टू उसने जब उसमें मल्टीप्लाई किया, उसने उसने सेवन ले लिया यानी कि माइनस सेवन, तो उसका जो रिजल्ट आता है वो इलेवन बाई टू आता है, तो इक्वल में इलेवन बाई टू आपका आ जाएगा। नाउ अब आपने क्या करना है, फाइव एक्स बाई टू ऐसे रहेगा क्योंकि प्लस या माइनस वाला पहले इधर ट्रांसफर होता है, तो ये माइनस सेवन है, इधर जाएगा तो ये प्लस सेवन हो जाएगा, ठीक है। इलेवन बाई टू वैसे रहेगा, माइनस सेवन रहेगा तो plus seven. Now five x by two वैसे रहेगा, ये अभी जो टू है सिर्फ इलेवन के नीचे है, पूरे का अपॉन होने के लिए इस टू को यहाँ भी मल्टीप्लाई होना पड़ेगा, तो इलेवन वैसे रहेगा, ये प्लस भी वैसे रहेगा, टू सेवन जब फोर्टीन हो गया, अब ये टू सिर्फ इतने का अपॉन था, अब ये पूरे का अपॉन हो चुका है इस तरीके से। Now five x by two वैसे रहेगा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आपका आ जाता है, अपॉन में आपका टू चल रहा है, नाउ टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आपका बचा five x equals to twenty five आपका बच जाएगा। नाउ आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो फाइव अपॉन में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ फाइव मल्टीप्लाई में है, इक्वल के इधर आने पे डिवाइड में चेंज हो जाता है, डिवाइड मीन्स अपॉन में। तो यहाँ पे फाइव जब फाइव, फाइव फाइव जब ट्वेंटी फाइव कैंसिल, एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ रही है फाइव। तो आपका जो नंबर आपने थिंक किया था वो नंबर आपको क्या निकल चुका है फाइव। इसका मतलब अनवर ने जो नंबर सोचा था वो नंबर था five. Therefore required number equals to five, ठीक है। तो अनवर ने जो नंबर सोचा था वो फाइव था, जिसमें से उसने क्या कर दिया, नंबर को फाइव बाई टू से मल्टीप्लाई करके उसमें सेवन माइनस कर दिया तो उसको इलेवन बाई टू मिला था। Now next question, second question आपके पास, solve the following. Second question का फर्स्ट पार्ट है यहाँ पे, the teacher tell the class that the highest marks obtained by student in her class is twice the lowest mark plus seven and the highest score is eighty seven. तो टीचर ने कहा क्लास में कि जिस बच्चे के हाईएस्ट मार्क है वो क्या है, लोवेस्ट मार्क्स के दो गुने से सात ज़्यादा है, प्लस सेवन लिखा तो यही है, इसका मतलब कि सात ज़्यादा है। और हाईएस्ट जो स्कोर है एट्टी सेवन है, जो सबसे ज़्यादा नंबर जो बच्चा लाया है उसकी एट्टी सेवन नंबर है। तो क्वेश्चन ने कहा है कि what is the lowest score, तो सबसे कम मार्क्स किसके रहे, किसके होंगे, सबसे कम नंबर क्या है, ये आपको निकालना है। तो इतना आप क्वेश्चन समझ गए होंगे कि टीचर ने कहा कि जिसके हाईएस्ट मार्क्स है उसके क्या है, लोएस्ट मार्क्स के दो गुने से, ट्वाइस यानी कि दो गुना, लोएस्ट मार्क्स के दो गुने से सात ज़्यादा है, प्लस सेवन यानी कि सात ज़्यादा है, और हाईएस्ट मार्क है एट्टी सेवन। तो यहाँ पर लिख देंगे, क्वेश्चन ने कहा कि लोएस्ट मार्क्स आपको निकालना है, तो आपको पता ही है लोएस्ट मार्क कितना है, तो यहाँ पर ले लेंगे हम लेट, माना लेट द लोएस्ट मार्क्स या लोएस्ट स्कोर बी एक्स, मानो कि वो नंबर है एक्स, ठीक है, ये हम ले लेते हैं। आप अपनी तरफ से कोई भी अल्फाबेट यहाँ पर ले सकते हैं। According to the question, अब क्वेश्चन के अनुसार क्वेश्चन ने कहा कि जो हाईएस्ट मार्क है, जो हाईएस्ट मार्क्स है वो क्या है आपका लोवेस्ट मार्क्स के दो गुना। तो लोवेस्ट मार्क्स है आपका एक्स, उसका दो गुना यानी कि टू एक्स, उससे कितना ज़्यादा है सेवन। ठीक है, ये क्वेश्चन ने कहा है कि लोवेस्ट मार्क्स के दो गुने से सात ज़्यादा है हाईएस्ट मार्क्स, और हाईएस्ट मार्क्स आपके कितने हैं, क्वेश्चन ने कहा हाईएस्ट स्कोर है आपका एटी सेवन, तो ये आपका एटी सेवन है, ये आपका टू एक्स प्लस सेवन है। नाउ अब आपने क्या करना है, ये जो प्लस सेवन है इधर जाएगा, क्योंकि सबसे पहले प्लस या माइनस वाला ही इधर ट्रांसफर होता है, तो प्लस सेवन इधर जाने पे माइनस सेवन हो जाएगा, तो इस तरीके से आएगा, ये आपका सिर्फ टू एक्स रह जाएगा। नाउ इन दोनों को सेपरेट कीजिए तो आपका एट्टी बच जाता है, इधर आपका टू एक्स है, आपको एक्स की वाली चाहिए तो टू जाएगा अपॉन में, क्योंकि यहाँ टू मल्टीप्लाई में है, इन दोनों के बीच कोई साइन नहीं तो मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई वाला इक्वल के साइड जाता है डिवाइड में, तो एट्टी के नीचे आ गया टू, ये आपका सिर्फ एक्स रह जाएगा। नाउ टू वन जा टू, टू फोर जा एट, फोर्टी, तो फोर्टी बराबर एक्स आ रहा है, तो हम लिख सकते हैं एक्स बराबर forty. Clear students, forty equals to x लिखो या x equals to forty, value एक ही है, आप एक्स के बारे में बोल रहे हैं तो एक्स आपका फोर्टी आ गया है, एक्स क्या चीज़ थी, लोवेस्ट स्कोर, तो इसका मतलब क्या है, देयरफॉर लोवेस्ट स्कोर आपका कितना हो गया फोर्टी, यानी कि सबसे कम जिसके मार्क्स थे वो है forty. Now next, now C part है आपका सेकंड क्वेश्चन का। Sahil score to twice as many run as Rahul, यानी कि राहुल से, राहुल ने जितने नंबर बनाए सचिन ने उसके क्या किए, दो गुने, ट्वाइस, ट्वाइस नंबर बनाए। सपोज राहुल ने दस नंबर, अ, दस स्कोर किया या दस रन बनाए, तो जो साहिल था उसने कितने बनाए होंगे, ट्वेंटी, ठीक, उसका दो गुना उसने रन बनाए। Together their runs fell too short of a double century, तो अगर उन दोनों के, अ, जो रन्स हैं उनको अगर हम ऐड करते हैं तो दो कम निकलते हैं, टू शॉर्ट यानी कि दो कम निकलते हैं डबल सेंचुरी से। अब एक सेंचुरी में होते हैं सौ, सौ रन्स होते हैं, एक सेंचुरी मीन्स सौ रन्स, और डबल सेंचुरी मीन्स दो सौ रन्स, यानी कि उसको, उसका सीधा क्या कर देंगे, double. How many runs did each one score, तो किसने कितना स्कोर किया होगा, यानी कि राहुल ने कितना स्कोर किया और साहिल ने कितना स्कोर किया आपको बताना है। तो हमें तो पता नहीं राहुल ने कितना किया, साहिल ने कितना किया, तो हम ले लेंगे राहुल के जो स्कोर किया एक्स है, लिखेंगे let Rahul score be x, suppose Rahul ने जो स्कोर किया वो एक्स है, एंड जो सचिन था, तो जो सचिन ने स्कोर किया वो क्या किया है, अब देखिए लिखा था कि सचिन ने जो स्कोर किया है वो ट्वाइस किया है राहुल से, तो राहुल का स्कोर एक्स है तो सचिन का स्कोर क्या हो जाएगा टू एक्स, ठीक है, उसने दो गुना किया यानी कि ट्वाइस किया। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, अब देखिए क्वेश्चन के अनुसार क्वेश्चन ने कहा है कि अगर उन दोनों के स्कोर को हम क्या कर दें, ऐड कर दें, ठीक है, यानी कि टुगेदर मीन्स ऐड कर दें। तो इन दोनों को ऐड कीजिए, टू एक्स और एक्स को ऐड किया हमने, ठीक है। इन दोनों के स्कोर को अगर ऐड करते हैं तो क्वेश्चन ने कहा है कि डबल सेंचुरी, एक सेंचुरी में होते सौ रन, डबल सेंचुरी में हो जाएँगे दो सौ रन, दो सौ रन से दो कम किए, दो कम किए, ठीक है। अगर हम उनके रन को ऐड कर देते हैं, राहुल और सचिन के रन को ऐड कर देते हैं, तो उनका जो स्कोर होता है वो डबल सेंचुरी से दो कम होता है, शॉर्ट लिखा हुआ है कम, ठीक है। तो इस तरीके का आ जाएगा, दो सौ में दो रन कम मीन्स माइनस टू कर देंगे। Now two x plus one is three x, और टू हंड्रेड में से टू माइनस कीजिए तो वन हंड्रेड नाइन्टी एट आता है। आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो थ्री जाएगा अपॉन में, तो one ninety eight upon three, इसका मतलब है थ्री से हम वन नाइन्टी एट को क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो थ्री से वन नाइन्टी एट को डिवाइड कीजिए तो यहाँ पर थ्री वन थ्री, थ्री सिक्स एटीन और थ्री सिक्स एटीन, तो आपका ऐसे डिवाइड करके भी सिक्सटी सिक्स ही आएगा, ठीक है। तो x equals to sixty six, तो एक्स किसका था, एक्स था राहुल का, लिखेंगे देयरफॉर राहुल स्कोर, जो राहुल ने स्कोर किया कितना है, सिक्सटी सिक्स रन्स, ठीक है। तो राहुल ने सिक्सटी सिक्स रन बनाए, तो सचिन ने कितना बनाया होगा, एंड सचिन स्कोर, तो सचिन ने कितना बनाया होगा, दो गुना, यानी कि इसका दो गुना इस दो से मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्स सिक्स को, तो इसको मल्टीप्लाई करके करके आपका आ रहा है वन थर्टी टू रन्स, ठीक है। तो इतना आप समझ गए होंगे कि राहुल ने सिक्स सिक्स रन बनाए तो सचिन ने वन थर्टी टू रन्स बनाए। Now next question, now third question आपके पास सॉल्व द फॉलोइंग, आपको सॉल्व करना है। आपके पास केस दिया हुआ है, फर्स्ट केस आपके पास इरफान सेज दैट, इरफान ने कहा he has seven marbles more than five times the marble Parmeet has. तो इरफान ने कहा कि जितने मार्बल परमीत के पास है तो उससे सात ज़्यादा, फाइव टाइम्स, अगर उसके मार्बल को पाँच गुना कर देते हैं और उससे सात ज़्यादा मार्बल इरफान के पास है। तो यहाँ पर हम सपोज लेंगे कि परमीत के पास सपोज एक्स मार्बल्स है, तो लिखेंगे let Parmeet has x marbles and Irfan has, अब इरफान के हम मार्बल्स निकालेंगे तो इरफान ने कहा था कि उसके पास फाइव टाइम्स है जितने मार्बल परमीत के पास है, तो परमीत के पास एक्स मार्बल्स हैं तो उसके पाँच गुने से, यानी कि फाइव एक्स, पाँच गुने से सात मार्बल ज़्यादा है, पाँच गुने से सात मार्बल ज़्यादा है किसके पास, इरफान के पास।
तो ये आपकी कंडीशन बन जाएगी। इतना आप समझ गए होंगे कि परमीत के पास सपोज एक्स मार्बल है, तो इरफान ने कहा कि परमीत के पास जितने मार्बल हैं उससे पाँच गुने से मेरे पास सात ज़्यादा मार्बल्स हैं। तो सात ज़्यादा मार्बल प्लस सेवन, अगर बोलता है कि सात कम मार्बल तो माइनस सेवन हो जाता है यहाँ पे। तो इतना आप समझ गए होंगे। तो ये कंडीशन आपकी आ गई है। तो आगे लिखा हुआ है Irfan has thirty seven marbles according to the question. अब क्वेश्चन के अनुसार अगर हम चलते हैं तो इरफान के पास थर्टी सेवन मार्बल्स हैं, यानी कि अगर इन दोनों को जोड़ा तो थर्टी सेवन आता है इसका मतलब, ठीक है, क्योंकि इरफान के पास तो थर्टी सेवन मार्बल है, तो क्वेश्चन ने कहा तो उसके पास ये कंडीशन है, तो यानी कि थर्टी सेवन मार्बल्स होगा, थर्टी सेवन होगा यहाँ पे, तो इस तरीके का आ जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास परमीत के मार्बल्स निकालने हैं। आपने क्वेश्चन ने कहा परमीत के पास कितने मार्बल है, उसकी संख्या आपको निकालनी है। तो परमीत के पास एक्स मार्बल है, यानी कि आपको यहाँ से अगर एक्स मिल जाता है तो इसका मतलब आपकी परमीत के मार्बल्स की संख्या निकल रही है, ठीक है। तो फाइव एक्स तो वैसे रहेगा, प्लस सेवन इधर चले जाएगा तो थर्टी सेवन माइनस सेवन हो जाएगा। Now five x equals to क्या आ रहा है, यहाँ से थर्टी आ जाएगा इन दोनों को सेपरेट करने पे। नाउ एक्स इक्वल्स टू क्या आएगा, फाइव जाएगा अपॉन में, thirty upon five, now one five one five, five six thirty, तो एक्स इक्वल्स टू सिक्स। इसका मतलब क्या है कि परमीत के पास कितने मार्बल हैं, सिर्फ छः ही मार्बल हैं, तो यहाँ लिख देंगे therefore Parmeet has six marbles. इसका मतलब उसके पास सिर्फ छः ही मार्बल हैं। तो इतना आप समझ गए होंगे कि हमारी कंडीशन निकली फाइव एक्स प्लस सेवन, पर क्वेश्चन ने कहा तो इरफान के पास थर्टी सेवन मार्बल है और हमारी क्या निकली थी फाइव एक्स प्लस सेवन, यानी कि फाइव एक्स प्लस सेवन किसके बराबर होगा, थर्टी सेवन के बराबर होगा। Now second part, now third part आपके पास people of Sundargram planted a total of one hundred two trees in a village garden. तो सुंदरग्राम एक गांव होगा, तो वहाँ के जो पीपल्स थे उनने क्या किया, वन हंड्रेड टू ट्रीज लगाए गार्डन में, विलेज के गार्डन में। Some of trees were fruit tree, कुछ उसमें फ्रूट, फ्रूट के ट्रीज थे। The number of non fruit trees, कुछ नॉन फ्रूट ट्रीज भी रहे होंगे जो फ्रूट नहीं देते होंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the number of non fruit trees were two more than three times the number of fruit trees. तो जो नॉन फ्रूट ट्रीज थे वो फ्रूट ट्रीज से थ्री टाइम्स, तीन गुने से दो ज़्यादा थे, ठीक है। जो नॉन फ्रूट ट्रीज थे वो क्या थे, फ्रूट ट्रीज से थ्री टाइम्स से दो गुना ज़्यादा थे। तो ये आपको कंडीशन दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ से हम इक्वेशन बना लेंगे। तो आगे लिखा है what was the, what was the number of fruit trees planted. तो आपको ये बताना है कि फ्रूट ट्रीज उन्होंने कितने लगाए गाँव में, ठीक है, उस गार्डन में। तो हम यहाँ पे ले लेंगे लेट, अब हमें पता नहीं है कि उन्होंने फ्रूट ट्रीज कितने लगाए, तो हम ले लेंगे let the fruit trees, let the fruit trees be x, माना कि एक्स उन्होंने फ्रूट ट्रीज लगाए। Now non fruit trees क्वेश्चन ने कहा कि नॉन फ्रूट ट्रीज क्या है। नॉन फ्रूट ट्रीज के बारे में उसने कुछ कहा था यहाँ पे केस में कि नॉन फ्रूट ट्रीज क्या है कि फ्रूट ट्रीज से, यानी कि एक्स फ्रूट ट्रीज से थ्री टाइम्स, यानी कि तीन गुना कर दो इसके, से दो ज़्यादा, यानी कि प्लस टू, दो ज़्यादा है नॉन फ्रूट ट्रीज। ये क्वेश्चन ने कहा था कि जो नॉन फ्रूट ट्रीज है वो फ्रूट ट्रीज से तीन गुने से दो ज़्यादा है। तो इस तरह, इस तरीके का आपका क्या बन जाएगा, एक्सप्रेशन बन जाएगा। नाउ अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे आपको टोटल फ्रूट ट्रीज भी दिया हुआ है, टोटल ट्रीज भी दिया है आपको, सॉरी टोटल ट्रीज आपको दी हुई है एक सौ दो ट्रीज, वन हंड्रेड टू ट्रीज। अब हम इसको लिखेंगे, सॉल्व करेंगे according to the question, according to the question या केस। अब देखिए हमने कैसे सॉल्व करना है। देखिए non fruit trees, non fruit trees के जवाब हम कितना लिख सकते हैं, one hundred two, one hundred two लिखेंगे यहाँ पे, one hundred two minus x लिख सकते हैं। बोलो क्यों लिखा हमने यहाँ पे, क्योंकि टोटल फ्रूट ट्रीज तो सॉरी टोटल ट्रीज आपके पास कितनी थी, वन हंड्रेड टू। अगर उसमें से हम फ्रूट ट्रीज को माइनस कर दें, एक्स क्या है, फ्रूट ट्रीज है आपके पास, अगर हम टोटल ट्रीज में से फ्रूट ट्री को माइनस कर देंगे तो आपको क्या मिलेगा, नॉन फ्रूट ट्रीज बच जाएंगे ना आपके पास, ठीक है। अगर हम टोटल ट्रीज में से फ्रूट ट्री को अगर माइनस कर देंगे तो जो आपके पास जो संख्या बचेगी वो किस चीज़ की संख्या बचेगी, नॉन फ्रूट ट्रीज। तो यानी कि नॉन फ्रूट ट्रीज के जगह पे हम वन हंड्रेड टू माइनस एक्स लिख सकते हैं और इक्वल के साइड तो यही है आपके पास three x plus two. Now अब आपने क्या करना है, एक्स एक्स वाले को एक साइड और नंबर नंबर को एक साइड। तो वन हंड्रेड टू को यहीं पर रहने दीजिए अपनी जगह पे, इस टू को इधर ला दीजिए तो माइनस टू हो जाएगा। Now equal के साइड थ्री एक्स ऑलरेडी था यहाँ पे, ये माइनस एक्स इधर आ गया तो प्लस एक्स हो जाएगा। तो इतना आप समझ गए होंगे, इस माइनस एक्स को हम इधर लाए और इस प्लस टू को हम उधर ले गए। क्लियर स्टूडेंट्स? तो ये प्लस टू था, उधर जाने पे माइनस टू हो गया, और इधर ये माइनस एक्स था, इधर आने पे ये प्लस एक्स हो गया। नाउ इन दोनों को सेपरेट करेंगे तो हंड्रेड बच जाता है, और इन दोनों को प्लस करेंगे, थ्री एक्स में एक और एक्स जोड़ा तो फोर एक्स आपके पास हो जाता है। आपको एक्स की वैल्यू चाहिए तो फोर हटाना होगा, फोर यहाँ मल्टीप्लाई में इक्वल के इधर डिवाइड में जाता है, डिवाइड मीन्स अपॉन में आ जाएगा, यहाँ सिर्फ आपका एक्स रह जाएगा। नाउ फोर वन जब फोर, फोर से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो फोर टू ज़ा एट और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी फाइव बराबर एक्स यानी कि एक्स बराबर ट्वेंटी फाइव इसको लिख सकते हैं। और एक्स क्या चीज़ थी, फ्रूट ट्रीज, तो यहाँ लिख देंगे therefore fruit trees equals to twenty five, यानी कि ट्वेंटी फाइव उन्होंने फ्रूट ट्रीज लगाए होंगे, बाकी उन्होंने क्या लगाए, नॉन फ्रूट ट्रीज लगाए हैं गार्डन में। Now next question, last question है आपके पास, ये आपके पास दिया हुआ है सॉल्व the following riddle. तो आपके पास यहाँ पे एक पहेली दी हुई है, इस पहेली को आपको सॉल्व करना है। तो लिखा हुआ है I am a number, मैं एक नंबर हूँ, तो नंबर आपको तो पता ही नहीं है। लिखा हुआ है I am a number, मैं एक नंबर हूँ, कौन से नंबर है, टू है, थ्री है, फाइव है या टेन है, तो हमें पता नहीं है, तो हम इसको ले लेंगे एक्स। ठीक है, let the number बी एक्स, मानो नंबर एक्स है। तो लिखा हुआ है टेल माई आइडेंटिटी, मेरी आइडेंटिटी बताओ कि मैं कौन सा नंबर हूँ, ठीक है। आगे लिखा हुआ है टेक मी सेवन टाइम्स, सात गुना कीजिए, over and add a fifty, मेरे नंबर का सात गुना कीजिए और उसमें कितना जोड़ दीजिए फिफ्टी। तो यहाँ पे ये नंबर है, इसका सेवन गुना यानी कि सेवन एक्स, ठीक है। यहाँ लिख देंगे according to the question, according to the riddle लिख देंगे। उसके बाद हम लिख देंगे सेवन एक्स, क्वेश्चन ने कहा कि उसका सात गुना कीजिए, उसमें कितना जोड़ दीजिए fifty, seven x plus fifty. तो लिखा हुआ है to reach a triple century, तो आपको जो मिलेगा वो ट्रिपल सेंचुरी, ट्रिपल सेंचुरी में एक सेंचुरी में होते हैं सौ नंबर, डबल सेंचुरी में होते हैं दो सौ, ट्रिपल सेंचुरी में तीन सौ नंबर होते हैं, ठीक है। यानी कि आप रन जानते होंगे, सेंचुरी मीन्स होता है सौ, डबल सेंचुरी मीन्स दो सौ और ट्रिपल सेंचुरी मीन्स तीन सौ। तो क्वेश्चन ने कहा कि आपको ट्रिपल सेंचुरी में पहुंचने के लिए क्या करना पड़ेगा, यू स्टिल नीड फोर्टी, आपको चालीस और चाहिए होगा, ठीक है। यानी कि अभी वो तीन सौ पे नहीं पहुंचा है, अभी वो तीन सौ पे नहीं पहुंचा, उसको फोर्टी और चाहिए। तो इसका मतलब अभी वो तीन सौ से फोर्टी कम पे है, यानी कि वो दो सौ कितने पे होगा, सिक्सटी पे होगा, दो सौ सिक्सटी पे होगा। उसको ट्रिपल सेंचुरी बनाने के लिए कितना और चाहिए, फोर्टी। अगर इसमें फोर्टी जोड़ेंगे तभी तो तीन सौ होगा, ठीक है। तो अगर हम इस बात को ज़रा घुमा दें तो हम ये कह सकते हैं अभी वो तीन सौ से कितना कम है, चालीस कम है, अगर हम इसके अकॉर्डिंग चलते हैं तो, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेवन एक्स प्लस फिफ्टी, इन दोनों को सेपरेट करेंगे तो टू सिक्सटी आपका आ जाता है, जो मैंने अभी बताया है कि क्वेश्चन ने कहा है कि भाई वो अभी क्या है ट्रिपल सेंचुरी के लिए उसको फोर्टी नंबर, फोर्टी रन्स और चाहिए। तो इसका मतलब तीन सौ से वो चालीस कम है अभी, तो यानी कि दो सौ साठ पे अभी हो, तभी वो चार तीन सौ पहुँचने के लिए चालीस और चाहिए होगा उसको। तो नाउ अब आपने क्या करना है, सेवन एक्स वैसे रहेगा, फिफ्टी इस साइड जाएगा, तो टू सिक्सटी माइनस फिफ्टी हो जाएगा, क्योंकि आई प्लस था, इधर जाने पे माइनस हो जाएगा। Now seven x equals to क्या आ रहा है, दो सौ दस आ जाएगा। इन दोनों को सेपरेट करने पे आपको एक्स की वैल्यू चाहिए, तो सेवन तो अपॉन में आ जाएगा, आपको पता ही है, ये मल्टीप्लाई में इधर जाने पे डिवाइड हो जाता है, तो अपॉन में आ गया। नाउ सेवन से हम टू हंड्रेड टेन को डिवाइड कर देंगे तो सेवन से सेवन, सेवन थ्री से होता है ट्वेंटी वन और इस जीरो का जीरो, तो एक्स इक्वल्स टू क्या आ रहा है थर्टी। तो यहाँ से आपका आ गया एक्स इक्वल्स टू थर्टी। तो लिख देंगे दस the required number is thirty. तो इसका मतलब नंबर क्या था, थर्टी। तो यहाँ पर हमने एक राइडल सॉल्व की है, उसने कहा था कि मैं नंबर क्या होऊंगा, तो वो नंबर क्या है, थर्टी है। I hope you understand this. Thank you for watching.